इस प्रावं को सॉल करते हैं, question क्या कहता है, the average of 8 successive number is 6.5, the average of smallest and the greatest number among them will be, क्या कहता है question में, 8 successive number का average दे रखा है 6.5, question में हमसे कहता है, smallest और greatest number का average निकाल के बताव क्या है, ठेकिए? तो अगर हम मालने की 8 successful number अगर हम assume करते हैं तो वो क्या हो सकते हैं A, B, C, D, E, F, 1, 2, 3, 4, 5, 6, F, G, H यह हो गया, यह 8 successful number हो गया अब average जो होता है, वो क्या होता है, middle term होता है It means 4 इधर से और 4 इधर से इसके बीच में जो आएगा वो आएगा average और वो क्या है, even numbers है, 4 क्या है, 8 digit क्या है, वो even number है तो उनके बीच की digit आएगी, ठीक है, तो यहाँ पे जो average आ रहा है वो middle term आएगा D और E के बीच का, और वो क्या है, 6.5 है It means D की value क्या होगी, 6 होगी और E की value क्या होगी, 7 होगी, ठीक है तभी तो यह जो middle term आएगा, वो 6.5 हाएगा, उसी तरीके से C की value क्या होने वाली है, 5 B की value क्या होनी है, 4 और A की value क्या होनी है, 3 एफ पी value क्या हो जाएगी, 8, G, 9 हो जाएगा, और H क्या होगा, 10 हो जाएगा, क्यों ऐसा होगा, क्योंकि यह successive number है, ठीक है और हम से क्या question में पूछ रहा है कि smallest और greatest number का average बताओ, बताओ तो, smallest number क्या है, 3 है, greatest number H क्या है, 10 है, तो 3 plus 10 by 2, that is equal to 13 by 2, और वो कितने के बराबर हो जाएगा, 6.5 के, it means option 2, 6.5 is question का सही answer